हेलो फ्रेंड्स मेरा एलेक्ट्रिकल टेक्निक के यूट्टूब चैनल में आप सब का स्वागत है आज का वीडियो में हम जानेंगे कि किसी भी रिवर्स फॉरवर्ड मोटर में इंडिकेशन लेंप और साउंड हूटर का इरेक्शन और मोटर पैनल से कनेक्शन कैसे करते हैं आज का टॉपिक है हमारा हाओ टू इरेक्शन और कनेक्शन लाइट इंडिकेशन लाइट और साउंड हूटर इन इन मोटर पैनल सबसे पहले हम एक फेस लेंगे 110 वोल्ट यह हमारा फेस हो गया 110 वोल्ट का तो कि एस सी अब यह हमारा एक फ्रवर्ट कॉंटेक्टर हो जाएगा जो अल्रेडि अल्रेडि पैनल में एक्शन है यह ले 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 लते है वन टर्मिनल यह बोल्ट कॉंटेक्टर को जो पैनल में और इरते जो मोटर के क्लिए हब यहां से अबिंग करके लेंगे दूशरा आट्टेक्टर को जो हम साउंड हूटर और इंडिकेशन लेंप में लेके जाएंगे जिसको हम मान के चलते हैं यह भी फ्रवर्ट कॉंटेक्टर है उसका एवन टेर्मिनल है और यह एट्टू टेर्मिनल है यहां से एक न्यूट्रल दे देते हैं जिसको लेके जाएंगे आपका दूसरा रिवर्श कॉंटेक्टर एक ले लेंगे उसका भी फेज ले लेते हैं 110 वल्ट एससी यह हो जाएगा पैनल का फ्रवर्वर्ट कॉंटेक्टर जो अल्रेड़ी मोटर का है एवन एट्टो यह एक अलग से लेंगे जो यह होटर और लाइट के लिए रहे यह एवन टर्मेनल यह एक टो यह हमारा हो जागा रिवर्श कॉंटेक्टर यह भी हो जागा रिवर्श कॉंटेक्टर यह यहां से होगे नेट्राल यह जो कॉंटेक्टर है जो हमारा अल्रेडी पैनल में है वो है सिक्स्टी वन के वन यह है सिस्टी वन के टू इसका हम टर्मिनल दे सकते हैं कुछ भी मालेज़े इसको हम अब हुटर और लाइट का कनेक्शन कैसे करेंगे तो यह हमारा हो गया फॉर्वर्ड हो गया जो मोटर का है अल्रेडी लगा हुआ तो एक सरकीट डियाग्राम बना रहा है यहां से एक ले लेंगे हम फॉर्वर्ड कॉंटेक्टर का एनो यह हो जाएगा एनो और एक ले लेंगे रीवर्ड कॉंटेक्टर का एनो यह यह फॉर्वर्ड के लिए हो गया और यह रीवर्ड कॉंटेक्टर का एनो यहां से इसका एनो को यहां गुलाके ये वन टर्मिनल को यहां से इसका फ़र्वर्ड कोनटेक्टर का एनो में दे देंगे यह यहां से Licinいます दो यह ब्र उसका फ्रर्वर्ड कंटेक्टर का एयर नो में चलाग के हमारा अब इसके एक रोस में एक हुटर दे देंगे मनले यह हमारा हुटर है यह हुटर है और एक यहां से लाइट ले लेंगे इसको यहां से लाइगे और इसको यहां से नेट्रल पॉइंट दे दिया और यहां से फेस को दे दिया अब जब हमारा यह फोरवर्ड कॉंटेक्टर पीक अप करेगा मने कि एंसी बनेगा यह एंसी हो गया तो यह सर्कीट मेरा चलू हो जाएगा यह हुटर भी बच जाएगा और यह लाइट भी जल जाएगा यह सर्कीट क्लॉज हो जाएगा यहां से होते हुए यहां से यह क्लॉज हो जाएगा उस टाइम यह ओपन रहेगा जब फॉर्वर्ड में मोटर चलेगा उस टाइम के लिए और जब हमारा मोटर रिवर्स में जाएगा तो यह हमारा जो एनो है वो एंसी हो जाएगा तो सर्कीट यहां से जाके क्लॉज हो जाएगा यहां तो यहां भी हुटर बजएगा और यह अभी इंडिकेशन लेंप जलेगा तो आप चलते हैं वीडियो की और जो हम कनेक्शन करके दिखाएंगे उसमें कनेक्शन कैसे किया जाता है ड है अब हम देखते हैं कंट्रोल पाइनल जहां से हम लाइट और हुटर के लिए पोइंट लिये अवद देख सकते हैं यह मेरा फॉर्वर्ड कोंटेक्टडर का एन्रों है कि और यह रिभर्स कोंटेक्टर का योट आप और हम दोनों को आपस में लोपिंग कर दिया है और यह जब फॉरवर्ड कंटेक्टर पीक अप करेगा उस टेम लाइट और हुटर जलेगा similarly जब यह रिवर्स वाला कंटेक्टर पीक अप करेगा उस टेम भी लाइट और हुटर जलेगा पीक पीक अह ज बुटर जाएट सिंगे जनान केम कि अनलेगा जालेगा जलेगा थाठा हुटर जलेगा Wow